आपको और आपके परिवार को Ganesh Chaturthi की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज हम बना रहे हैं बिना मावे के, बिना milk powder के मुंह में घुल जाने वाले मोदक। ये इतने सुपर सॉफ्ट बनेंगे मोदक। ये मोदक को हम बिना कोई ड्राई फ्रूट ऐड करे बना लेंगे और इतने सुपर सॉफ्ट और सिर्फ पंद्रह मिनट के अंदर बनके तैयार हो जाएंगे। तो चलिए मैं आज आपको बताती हूँ सारे टिप्स और ट्रिक्स एकदम halwai style modak बनाने के। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक नॉनस्टिक पैन ले लिया है। आप चाहें तो कोई सी भी एक मोटे तले की कढ़ाई ले सकते हैं। यहाँ पे हम चार बड़े चम्मच घी डालेंगे। मैं देसी घी यूज़ कर रही हूँ, जो गाय का घी मेरे घर पे अवेलेबल है मैं वो यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी घी यूज़ कर सकते हैं। एक बात का ध्यान रखें, फ्लेम एकदम लो पे होनी चाहिए। मैंने यहाँ पे एक कप बेसन लिया है। ये मीडियम साइज़ का बेसन है जो हम चक्की से पिसवा के यूज़ करते हैं। आप कोई भी बेसन यूज़ कर सकते हैं जो आपको ईजिली अवेलेबल हो। ध्यान रखें बहुत ज़्यादा बारीक बेसन नहीं होना चाहिए, नहीं तो जो ये मोदक है वो इतने अच्छे नहीं बनेंगे। अच्छे से हमें इसे रोस्ट करना है आप सात से आठ मिनट के लिए लो फ्लेम पे। आपको इस स्टेज में जो मिक्सचर है काफ़ी ड्राई लगेगा, पर जैसे हम बेसन को रोस्ट करते जाएंगे बेसन अपना घी रिलीज़ करता है। ये सिकने के बाद थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाएगा। मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी कैसे। यहाँ पे आपको बस मेजरमेंट्स का परफेक्ट ध्यान रखना है। मैंने चार चम्मच घी लिया था, उसके साथ में एक कप बेसन लिया है। आप एक बात का ध्यान रखें, जो बेसन है वो बहुत जल्दी लग सकता है पैन से, तो इसे कंटिन्यूसली स्टर करते रहें और इसका एकदम सुनहरा गोल्डन कलर आ जाएगा, वो आपको दिखेगा आगे वीडियो में। अब मुझे चार से पाँच मिनट हो गए इसे भुनते हुए। देखिए आप कलर काफ़ी गोल्डन हो चुका है और धीरे धीरे आप देखेंगे इसने घी रिलीज़ करना स्टार्ट कर दिया है। धीरे धीरे आप देखेंगे पूरा मिक्सचर में अच्छे से घी आ जाएगा। आप इसे भुनते रहें आप कंटिन्यूसली। लो फ्लेम रखी है मैंने यहाँ पे, इस बात का ध्यान रखें। मैं आज आपके लिए जो रेसिपी लेकर आई हूँ इससे एकदम halwai style modak बन के तैयार हो जाएंगे। इतने सुपर सॉफ्ट रहेंगे ये मोदक, मुंह में खाते से एकदम घुल जाएंगे। सारे बच्चे आपसे और मोदक मांगेंगे। बेसन ने अब काफ़ी घी रिलीज़ कर दिया है। अब इसे हम कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे दो से तीन मिनट के लिए, जब तक इसका जो कलर है वो थोड़ा सा और ब्राउन हो जाए। आपको अच्छी सी एक फ्रेगरेंस भी आने लग गई है अब बेसन की। मेरे घर में तो बहुत अच्छी खुशबू आ रही है अभी बेसन और घी दोनों की। हमारे घर में कुछ इस तरीके से मोदक बनाए जाते हैं। आपके घर में कैसे बनाते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। टोटल आठ से नौ मिनट बाद हमारा बेसन अच्छे से सिक के तैयार हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी फूड कलर। ये डालना ऑप्शनल है, आप चाहें तो यहाँ पे थोड़े से केसर ले लें, सात से आठ धागे केसर के दूध में भिगो के यूज़ कर सकते हैं एक अच्छा कलर के लिए। मैं इसे एकदम मार्केट स्टाइल बना रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे फूड कलर ऐड किया है। फूड कलर डालने के बाद मैंने यहाँ पे डाली आधा कप चीनी। चीनी डालना ऑप्शनल है, आप चाहें तो यहाँ पे इस स्टेज में गुड़ भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप बिना शक्कर के बनाना चाहते हैं तो आप वैसे ही बना सकते हैं, बट अगर हम मोदक बना रहे हैं प्रसाद के लिए तो थोड़ा सी मिठास तो होनी चाहिए उसमें, इसलिए मैंने चीनी ऐड करी है। ध्यान रखें एक कप बेसन में आधा कप चीनी ऐड करी है। चीनी की मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। फिर मैंने यहाँ पे एक कप दूध डाला है। अब मैं दूध को तीन से चार पार्ट्स में डालूंगी। तो मैंने यहाँ पे पहले एक चौथाई कप दूध डाला है।
दूध एकदम रूम टेम्परेचर पे है, ना ठंडा है ना गर्म है। इसे ऐड करने के बाद अच्छे से स्टर करें, फिर थोड़ा सा और दूध डालेंगे। ये स्टेप करना इसलिए इंपॉर्टेंट है कि हम धीरे धीरे इसमें मावा जैसा फ्लेवर देना चाहते हैं। हम बिल्कुल भी मावा ऐड नहीं कर रहे हैं, पर जब थोड़ा थोड़ा करके आप दूध ऐड करेंगे तो वो काफ़ी पक जाएगा और एकदम मावे वाला टेक्सचर देगा बेसन के साथ में। और ये इंपॉर्टेंट टिप है, इससे बिल्कुल भी लम्स नहीं आएंगे आपके बेसन के मिक्सचर में, क्योंकि हमने मिल्क थोड़ा थोड़ा करके ऐड किया है। फ्लेम एकदम लो रखें, अच्छे से मिक्स कर लें। अब मैंने यहाँ पे बचा हुआ दूध और ऐड कर लिया है। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी जब तक कि एकदम लम्प फ्री बन जाए। अब इसे हम कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे। अगर आप चाहें तो आप इस स्टेज में थोड़ा सा दूध और आधा खोया भी ऐड कर सकते हैं। मावा आप घर में बना के यूज़ करें, उसका भी बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इसमें। बट मैं आज आपके लिए बिना मावे के एकदम घर में मिलने वाली सामग्री से बना रही हूँ मोदक। अब आपको ये मोदक के मिश्रण को तीन से चार मिनट के लिए और कुक करना है लो फ्लेम पे, ताकि जो एक्स्ट्रा दूध है वो थोड़ा सा इसमें इवेपोरेट हो जाए ईजीली और इसका जो डो है एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा फूड कलर और ऐड किया है, मुझे कलर एकदम ऑरेंज चाहिए मोदक का, इसलिए आप चाहें तो स्किप कर दें। यहाँ पे इस स्टेज में आप इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, पर मैं इलायची की जगह यहाँ पे एक दूसरा इंग्रेडिएंट यूज़ करूँगी जिसका फ्लेवर बहुत स्ट्रॉन्ग आता है। अच्छे से मिक्स कर लें इसे। आप चाहें तो यहाँ पे केवड़ा वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे लिया है एक चौथाई कप नारियल का बुरादा, जो ईजीली आपको मार्केट में मिल जाएगा। ध्यान रखें जो सूखा हुआ नारियल का बुरा मिलता है वो यूज़ करा है मैंने। फ्रेश नारियल जो मिलता है उसको भी किसके आप यूज़ कर सकते हैं, पर उसे फिर आपको वापस रोस्ट करना पड़ेगा दो से तीन मिनट के लिए। और अब ये डो एकदम अच्छे से बन चुका है। जो नारियल है उसने एक्स्ट्रा दूध भी सोक कर लिया है। आप नारियल के बूरे की जगह यहाँ पे आधा कप काजू का पाउडर यूज़ कर सकते हैं, या फिर आधा कप आप मिल्क पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। दो से तीन मिनट बाद हमारा डो एकदम तैयार है, इसे ठंडा कर लेंगे। एकदम रूम टेम्परेचर पे ठंडा करने के बाद मैंने यहाँ पे एक मोदक का मोल्ड लिया है और उसके अंदर ये डो को अच्छे से प्रेस कर लिया है। मोदक का जो मोल्ड है आपको ईजिली मार्केट में मिल जाएगा, या आप अमेजोन से भी बुला सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसे बीच में आप देखें थोड़ी सी गैप करिए, आप चाहें तो कोई सी भी चीज़ की स्टफिंग कर सकते हैं यहाँ पे, बट मैं आज बिना स्टफिंग के बना रही हूँ मोदक, इसलिए मैं इसको पूरा पैक करके कुछ इस तरीके से मोदक का शेप दे दिया है। आप चाहें तो मोल्ड को अंदर से घी से थोड़ा सा ग्रीस भी कर सकते हैं, पर जब मैंने प्रेस किया तो काफ़ी घी रिलीज़ कर लिया ये मोदक के डो ने। इस तरीके से सारे मोदक को बना लें और हम भगवान को भोग लगाएंगे थोड़ी सी पिस्ता की कतरन और काजू की कतरन के साथ में। इसे एकदम मार्केट स्टाइल बनाने के लिए आप यहाँ पे चांदी का वर्क भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने यूज़ नहीं करा है। मैंने आप सभी के साथ ढेर सारी Ganesh Chaturthi की स्पेशल रेसिपी शेयर करी हैं, इनकी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ज़रूर चेकआउट करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। आपसे जल्दी मुलाकात होगी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and stay healthy.